ये एक बार फिर से साबित हो गया है कि अर्विंद केजरिवाल जी जैसा सच्चा इमांदार देशभक, कट्टर इमांदार मेता इस देश में नहीं है जिनको ग्रफतार करने के लिए भारतिय जनता पार्टी ने हजारों तरह की कुचक रचे, हजारों तरह की साजिशें रच नहीं एक कट्टर इमांदार आदमी को, काम करने वाले आदमी को, जनता के दर्द के, जनता की जिन्दगी को समारने के लिए जो काम कर रहा था, उनको उठा के जेल में डाला, इससे बड़ा पाप लोकतंतर के इतिहास में नहीं हुआ, आज हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट को हम नमन करते हैं, उनको सलाम करते हैं, उनका धनिवाद करते हैं, हम इस देश के सम्विधान का धनिवाद करते हैं, बाबा सहाब का धनिवाद करते हैं, जिनके बदौलत आज सच्चाई की जीत हुई है, और ये खाली सच्चाई की जीत की बात नहीं है, जूट भी एक्सप गया हम बार-बार कह रहे थे सिंगवी साब ने हमारे जो सीनियर एडवोकेट थे उन्हों ने ऑनरेबिल कोट के सामने बार-बार यह सब दोह रहा कि ये इंस्वरेंस अरेश्ट था ये किसी गलत काम के लिए अरेश्ट नहीं किया गया था कोई करप्शन के लिए अरेश्ट किया गया था भारतिय जनता पार्टी चुनाव में नहीं जीत पाती पार्टी को नहीं तोड़ पाती तो एक इंशरेंस अरेस्ट किया गया कि इस आदमी को जेल में डाल दो तो इनकी पार्टी तूट जाएगी इनकी सरकारे धोस्त हो जाएगी लेकिन मैं बाबा साहब को और संविधान को जाद करते हुए धन्यभाद करते हुए उनलबिल सुप्रीम कोड को धन्यभाद करते हुए सिंगवी साफ का धन्यभाद करते हुए आमादमी पार्टी के एक-एक कारिकरता एक-एक कर रही थी वो टूटे नहीं हटे नहीं जुके नहीं सच्चाई के साथ लड़े रहे सच्चाई की जीत हुई है हम बहुत खुश हैं आने वाले समय में इससे और सच्चाई के लिए लड़ने वालों को ताकत मिलेगी बाद सिर्फ केजरिवाल जी की नहीं है जो भी आदमी सब के लिए बहुत दुखच्च्च्च्च्च्च था एक एक कारेकरदा के लिए बहुत Morris था लूग रोयहे हैं उनके वात के लिए लोगों ने प्राइफनाएं की हैं, लोगों ने दुआएं की हैं, उनकी आज दुआएं सफल हुई हैं, मैं उनको भी धन्यवाद करना चाहता हूँ, मैं इश्वर को भी धन्यवाद करता हूँ, कि उन्हें हमारी सुनी है. करेंगे अभी अभी पूरी लीगल प्रोसेस होगी ओनरेबल सुप्रीम कोट के आदेश के अनुसार जिस तरह का लीगल बॉंड वगेरा हैं उसके बाद में वहां से एक बार सारी फॉर्मल्टीज पूरी होने के बाद में हमारे वकील जैसे हम इंद्रदेश्चित करेंगे फ आशिरवाद लेंगे पिता जी के आशिरवाद लेंगे भावी जी के साथ मिलेंगे अभी हम वहां जा रहे हैं